हे संबित पात्रा आपसे सवाल है कि राम जी को इस बार चुनावों ने बुलाया है ये इसलिए क्योंकि साड़े चार साल बीतने के बाद आपके कुछ मंत्रियों के सब्रका बंध तूट रहा है उमा भारती ललकार रही है कि कोई माई का लाल वहां मंदर के अलावा कुछ बना नहीं सकता है कोट से भरोसा उठ गया है अगर उठ गया तो जमीन अधिक्राइड कब कर रहे है देखिए अंजना जी मैं थोड़ी देर पहले जगजीत सिंग को बहुत सुनता हूँ राम जी के मंदर के आने का जो खबर है उसी लिए आज देखिए पूरे हिंदुस्तान में उससे पहले सुब संकेत की जो खुश्बू है वो आज पूरे बयार के साथ बह रही है ये इतने लोग आज कह रहे हैं कि राम मंदर कब बनेगा इतने लोग ये जो बैठे हुए मेरे मित्र जो बैठे हुए है आज से पहले जो कहते थे राम मंदर नहीं बनना चाहिए राम मंदर में क्या रखा है ये तो राजनीती का विश्या है आच लाचला के बोल रहे है कब बनाओगे कब बनाओगे कैसे बनाओगे बिल लाओगे प्राइवेट मिम्बर बिल लाओगे या ओरिन्स लाओगे याद रखना चाहिए कि कुछ अच्छा होने वाला है तभी तो ये सारे लोग ये सुबर शंकेत दे रहे हैं संकेत का कोई लाइफ स्पैन है क्या कोई टाइम लाइन फिक्स किया है आपने या फिर आजीवन मतलब आपने इसको आमरण वो अमरित दे दिया है कि यह संकेत देते रहेंगे मंदिर देना ले अंजना जी मैं यही कह रहा था कि अनेको डिबेट में आपके साथ भाग लिया और अच्छा भी लगता है आप बहुत तार्किक बहस करवाती है मैं पहली बार अंतरात्मा की आवाद के साथ आपको बिल्कुल स्पष्ट उत्तर देता हूं देखिए 500 वर्सों से ये केस चल रहा है इसका आर्थ नहीं है कि हमेशा के लिए हिंदूओं को इंतजार करना पड़े बिल्कुल नहीं है समय आ रहा है शद्धा और सबूरी ये दोनुश शब्द बहुत महत्तोपून है आपने हम पर शद्धा रखा इतने वर्षों तक हम पर मानिकिस पर संग पर विश्व हिंदू परिशत पर भारतिय जनता पाटी पर संत्य समागम पर इन पर शद्धा रखा अब सबर का आपका जो विशय था मुझे लगता है पूरा होने वाला है जल्दी ही मंदिर बनेग 490 वर्ष का सब्र किया हैी और होने आभी 4 वर्ष। और समर्न किया है लेकिनदेमी वने बिल्की बात कई है लेकिन एक बात अंजना जी समय को मंद्र चाहिए जन भूमी पर मंदीर चाहिए मौझी सुनते है लास्ता क्या होगा यह हिंदू समाज नहीं कूछता है जो मंदर नहीं चाहते हैं, वह बार बर टिक पड़ी करते हैं। आप आप कारून पर विश्वास नहीं करते हैं। आप S.C. पर विश्वास नहीं करते हैं। हमने बहुत देखा है। हमने आपसी बिमर्ष में कर लिया है, हमने SC पर भी प्रतिक्षा किये, तब हमने बिल की बात किये, लेकि आज एक बहुत अच्छी बात है, राकेश सिनाधी प्राइविट बिल ले करके आए है, हमने इन वर्चों में आएंगे, उन्होंने कहा है, इतने दिनों तक अंजना ज प्राइविट बिल में एक उनके लिए खुशकबरी है, वो वोट डाल सकते हैं, ये एक उनके लिए रास्ता खुल गया है, ये सीता राम येचरी को सीदे ललकारा राकेश सिना ने, आप जैदी साब बताईए, आप लोग साथ दीजेगा, राम मंदिर बनना चाहिया नहीं अर्जिना जी हमने उस दिन कहा था, जितनी सुप्रिम कोर्ट के अंदर ये सुनवाई तली थी, कि गीजेपी की राज़निती के लिए शुप संकेत, और देश के लिए शुप संकेत है, मसला ये नहीं है, राम मंदिर इनके लिए धंदा है, आस्ता नहीं है, आपने मेरा सुनें, मतलавно सात नहीं दी जेगा, एक मिर्ट, चार साल से उत्तर पर, पास साल से मोधी सरकार है, λफए जितने हैं, वो राज्यी सरकार के राम मंदिर धंदा है, अरे सुनगे आपके लिए धंदा है, आप कों है? आप सुनेंगे, आपके लिए आसल नहीं होता ब्ल थिनिज च्वे मन्दिर थन्दा हे अगर मैं मस्जिद को ऐसे कह दू तो अभी तक मैं निखेल गया हुआ तो इनकी हिंमत कैसे है रां मंधिर को ठंदा करते दिए ने लिए राम मंधिर थन्दा करते देए ने इस और धीन की हिंमत कैसेुए लिई पहुँक्त गवल कर सकता हुए, बाकि हra अंजिशन्ट को प्र Buffoo को बीटा गहीं, पर रोपने मेरा से एक ज्राणों सहीं है, ँसको पाहर कई गिए आसा होगता हैów. आप पुरंध से वाप आपके लिए आसा लिए अधार माने जाए वागा है। academy कि लुत्ग कि डिता हे ऴुटाओव चिता ।